Hello and welcome to the study icon. So एक नई डेवलपमेंट न्यूज़ ये है that India supports Russia at United Nations, specifically United Nations General Assembly. So क्या है क्या नहीं है इसके ऊपर हम डिस्कस कर रहे होंगे। But before moving on to the lecture, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइटम को क्लिक कर देना। नाउ रिसेंटली हुआ क्या है, यूनाइटेड नेशंस में India ने वोट किया है रशियन रेजोल्यूशन के फेवर में ऑन फाइटिंग ओवर नाजिज्म। तो नासिज्म ये कैसे आया Russia में, और Russia नासिज्म के खिलाफ क्यों है, और Nazism is related to Nazi, Nazi is Hitler and Hitler is Germany. तो ये क्या हो रहा है? तो देखो ये इतना सिंपल नहीं है, ठीक है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है और इसमें मैं आपको हिस्ट्री में लेके जाना चाहूँगा। तो हिस्ट्री में हुआ क्या है, हिस्ट्री में germany का एक डिक्टेटर था Hitler, उसकी कुछ आइडियोलॉजी थी, वो आइडियोलॉजी नासिज्म वो आज भी एग्जिस्ट करती है और आज वो एग्जिस्ट करती है नियो nazi से। नियो nazi, इसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे that what is neo Nazi. तो हिस्ट्री में क्या हुआ है, पास्ट में क्या हुआ है, तो हिस्ट्री ये कहती है जो Hitler था वो germany से था और वो किससे चिढ़ता था, वो उसकी जो फाइट थी वो किसके खिलाफ थी, वो थी ज्यूज़ के खिलाफ, ज्यूज़ के। बट कई लोगों को लगता है सिर्फ ज्यूज़ के खिलाफ थी, ऐसा नहीं था, और भी ऐसे कई सारे ग्रुप्स थे जिसके खिलाफ वो लड़ता था। जैसे एक टाइम पे तो वो एशियंस के ऊपर भी आता, अगर वो world war two, world war two को जीत जाता तो वो एशियंस के ऊपर भी आता। वो ज्यूज़ पे था। इसके अलावा रशियन, जो भी रशियन थे वो उनको भी नापसंद करता था। जो एक्चुअल में germany, जो वर्ल्ड वॉर टू में germany की और यूएसएसआर की फाइट हुई थी, जिसमें एक्चुअली यूएसएसआर नहीं, यूएसएसआर प्लस यूएस, यूएस, तो उसमें यूएसएसआर ने और यूएस ने, यूएसए, इन दोनों ने मिलकर germany को हराया था। germany को हराया था और उस पर कई सारे सैंक्शंस लगाए थे, उस पर कई सारी पेनल्टीज लगाई थी, जिसकी पेमेंट्स अभी तक germany कई सारे देशों को, स्पेशली यूरोप के कई सारे देशों को पे कर रहा है। तो जो Hitler की विचारधारा थी अगेंस्ट रशियंस, जो उसका हेट था अगेंस्ट रशियन, जैसे वो ज्यूज़ के साथ चाहता था ना, उनको बस मार देना, उनको ख़त्म कर देना, ये नहीं कि हमारे देश से चले जाओ, नहीं, उनको ख़त्म कर दो, वही वो रशियंस के लिए चाहता था। और जब यूएसएसआर के साथ Russia की फ़ाइट हुई, उस टाइम पर जो एरिया था यूक्रेन का, तो ये जो आप रिसेंटली मैप देख रहे हैं ये करंट मैप है जो Russia, रशियन फेडरेशन, यूक्रेन और germany को दिखाता है। बट एक टाइम पे जो ये Russia है, ये Russia एक टाइम पर ये यूएसएसआर हुआ करता था और इसकी बाउंड्रीज यहाँ तक थी जो कि germany से सीधी मिलती थी।
ये आप मैप देखें तो ये रशियन एम्पायर जो दिखा रखा है ये बेसिकली यूएसएसआर है। रशियन एम्पायर ये जो है ये यूएसएसआर है। और जब वर्ल्ड वॉर टू में, वर्ल्ड वॉर टू में जब फाइट हुई थी तब बना था ट्रिपल अलायंस, ट्रिपल अलायंस। और उस ट्रिपल अलायंस में germany, ऑस्ट्रिया हंगरी और इटली, इन तीनों ने अपना अलायंस बनाया और सीधा यूएसएसआर पे, रशियन एम्पायर पे अटैक किया। तब यूएसएसआर और यूएसए ने मिलकर germany के अलायंस को हराया। तो अगर आप देख पाएँ, ये जो एरिया है यहाँ पे पड़ता है यूक्रेन, यहाँ पे है यूक्रेन। और ये जो देखो आज के टाइम पर germany छोटा है, उस टाइम पर germany की बाउंड्री अराउंड यहाँ तक थी, ये भी थी। आज ये वाली बाउंड्री नहीं है, ये जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो ये जो बाउंड्री थी ये सीधा रशियन एम्पायर से पहले मिला करती थी। तो ये जो यूक्रेन था, मतलब आज का तो यूक्रेन है, बट ये लैंड जो यूक्रेन के पास थी, यहाँ पर, यहाँ पर रशियंस नहीं रहते थे। यस, यहाँ पर रशियंस एक्चुअली नहीं रहते थे, रशियंस इधर साइड रहते थे। आज भी वो यहीं मिलते हैं, Russia आज भी वो यहीं मिलते हैं। तो जब germany ने अटैक किया ना, तो उन्होंने Russia के जो रशियन एम्पायर था यूएसएसआर, उसके काफ़ी सारे रीजन हथिया लिए थे। जैसे आज की वॉर में देखा जा रहा है Russia ने काफ़ी सारे फॉर्मरली तो क्राइमिया, अगर इस क्राइमिया को हम देखें तो यहाँ पे Russia ने ऑलरेडी कब्जा कर रखा है, ठीक है। तो ऐसे ही और भी जगह थे जब germany ने यूएसएसआर पे अटैक करके उससे वो कब्जा लिए थे। तो उस टाइम पर जो वहाँ के लोग थे ना, उन्होंने एक, एक बारी को अपनी जान बचाने के लिए ये कह दिया था कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ मिलकर लड़ेंगे, आपको बैक करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे, बस आप हमारी जान मत लेना और हम रशियन एम्पायर के खिलाफ आपके साथ मिलकर काम करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली Hitler को और क्या चाहिए था, यही तो चाहिए था उनको, ज्यूज़ और रशियंस के खिलाफ ही तो करना था और वो उनको सपोर्ट कर रहे थे। तो आज भी देखा जाता है, हालांकि उस टाइम पर वो हार गए और जो कुछ भी हुआ, ठीक है, वो पास्ट था, बट प्रेजेंट क्या है? सो प्रेजेंट है आज के टाइम में जो Russia है, आज का Russia, ठीक है, वहाँ तो मिलते हैं रशियंस ही, वहाँ पर जो प्रॉपर जो नेशनलिस्ट हैं, रशियन नेशनलिस्ट, वही मिलते हैं। बट आज भी यूक्रेन के कुछ रीजन में, इस रीजन में यूक्रेन के कई सारे ऐसे गांव हैं, कई सारे ऐसे शहर हैं या ऐसे कम्युनिटी के लोग हैं जो आज भी नाजिज्म को प्रमोट करते हैं, जो नासिज्म को कहते हैं, उसको एक्चुअली जो उसकी आइडियोलॉजी है, जो उसकी विचारधारा है, उसको बैक करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं। और ये प्रॉब्लम एक ग्लोबल प्रॉब्लम है, सिर्फ कुछ लोगों में ही नहीं है। अगर आप यूक्रेन की आर्मी में देखो ना, तो एक पूरा बटालियन बना हुआ है इनका nazi का, नियो nazi के नाम से, नियो nazi. ये नियो nazi क्या है, इसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। तो ऐसा ही नहीं है कि कि यूक्रेन की कुछ कम्युनिटीज़ हैं, कुछ गांव हैं, कुछ लोगों की आइडियोलॉजी है। एक ये जो आइडियोलॉजी है नासिज्म की, ये एक पूरी नेशनल आइडियोलॉजी है, मतलब खैर गवर्नमेंट सपोर्टेड नहीं है बट काफ़ी ज़्यादा जानी मानी है। और यहाँ तक कि उनकी आर्मी में भी, उनकी आर्मी में भी एक बटालियन बना हुआ है nazi का, नियो nazi के नाम से। तो इसका मतलब यही नहीं हो जाता कि पूरा जो यूक्रेन है वो सपोर्ट करता है और पूरा यूक्रेन नासिज्म को प्रमोट करता है, नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप देखो जो उनके इस टाइम पर प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर zelensky, ठीक है, व्लादिमीर zelensky, वो ज्यूज़ हैं और वो इस बात को पहले भी कह चुके हैं कि Hitler एक ठीक आदमी नहीं था, उसकी आइडियोलॉजी को हम कॉपी नहीं कर सकते, बट वो पॉलिटिक्स में है तो ऐसे डायरेक्टली हम कह भी नहीं सकते कि उनका जो इतना बड़ा वोटर्स का चंक है उसको कह दे कि नहीं तुम लोग गलत हो, तो वो डायरेक्टली कह भी नहीं सकते। बट हाँ, इस बात को वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि Hitler की आइडियोलॉजी सही नहीं थी, Hitler ने जो करा वो ठीक नहीं था दुनिया के साथ, और वो भी एक ज्यूज़ हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि पूरे उसमें यूक्रेन में नासिज्म को प्रमोट किया जाता है, नहीं, रशियंस के खिलाफ प्रमोट किया जाता है। जो नासिज्म का कॉन्सेप्ट है, एक तो है ज्यूज़ के खिलाफ और दूसरा आता है रशियंस के खिलाफ। तो जो रशियंस के खिलाफ है ना, वो उसको देखते हैं, उसको प्रमोट करते हैं, ना कि ज्यूज़ के खिलाफ। उनका तो खुद का प्रेसिडेंट ज्यूज़ है। बट स्टिल हम इस बात को इग्नोर नहीं कर सकते कि यूक्रेन में आज भी आइडियोलॉजी एग्जिस्ट करती है, किसकी? हिटलर्स की आइडियोलॉजीज, ठीक है। अब ये क्या है, अभी इतने उस लेवल पे नहीं है, बट अगर इसको इग्नोर किया जाएगा तो धीरे धीरे बढ़ भी जाएगी, है ना। तो इसलिए ये चीज़ इग्नोर नहीं की जा सकती और इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं neo nazism, neo nazism. अब इसके ऊपर मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन दूंगा शॉर्ट में। नाउ विकीपीडिया neo nazism के बारे में क्या कहता है, तो neo nazism comprises post world war two, जो वर्ल्ड वॉर टू थी उसके बाद जो militant social and political movement that seeks to revive and reinstate Nazi ideologies. तो देखो, अभी हमने जो बात करी कि विचारधाराएं हैं, कई सारी कम्युनिटीज़ हैं, कुछ गांव भी हैं जो इन बात को मानते हैं, तो इससे आप ये मत समझिएगा कि एक ये सोशल कॉन्सेप्ट है और लोग इसमें बिलीव करते हैं। लाइक हमारे यहाँ पे हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, आरएसएस है और भी ऐसे हिंदू समाज वगैरह है, नहीं, ये ऐसा नहीं है, इट्स डिफरेंट. क्योंकि इसमें एक बात आती है, कॉन्सेप्ट आता है मिलिटेंट्स का। मिलिटेंट्स माने टेररिस्ट, तो एक ये टेररिज्म से कनेक्टेड पॉइंट है दैट नियो nazi टेररिज्म जिसको कहा जाता है। जैसे हम इस्लामिक टेररिज्म के बारे में बात करते हैं, वैसे ही एक कॉन्सेप्ट आता है नियो neo nazi टेररिज्म। और ये जो नियो nazi टेररिज्म है इसका यूज़ कर रहा है Russia, ठीक है, इस कॉन्सेप्ट का यूज़ कर रहा है Russia. उनका जो इन्वेजन है, उनका जो इन्वेजन है किसमें, यूक्रेन में, उसको जस्टिफाइड करने के लिए। Russia का क्या कहना है, Russia का कहना यह है कि जो हमने इन्वेजन किया है वो ठीक किया है, हमारी जो फाइट है वो टेररिज्म के जो नियो nazi टेररिज्म है उसके खिलाफ है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये कॉन्सेप्ट, ये आइडियोलॉजी और ये टेररिज्म बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। और इसके ऊपर जो व्लादिमीर putin है, जो फ्रांस के लीडर हैं, उनसे बात भी करी है और इस बात को पॉइंट आउट भी किया है कि किस तरह जो फ्रांस के लीडर हैं इमैनुअल मैक्रों, इमैनुअल मैक्रों, इनसे बात करी है और पॉइंट आउट किया है हिरोशिमा, हिरोशिमा का जो न्यूक्लियर बॉम्ब था, उन्होंने डेफिनेटली यही बताया है कि किस तरीके से जो germany था उसके एग्रेशन की वजह से, germany से इनका मतलब है nazi, nazi के एग्रेशन की वजह से इतनी बड़ी वॉर होती है, उसके बाद वर्ल्ड वॉर टू तक पहुंचती है और उसके बाद जापान जैसे देश पर एक न्यूक्लियर अटैक होता है। तो ये कहा जा रहा है कि हमें नासिज्म को जल्द से जल्द रोकना चाहिए, वरना ये हमारे लिए एक न्यूक्लियर थ्रेट बन जाएगा। हालांकि साफ-साफ दिख रहा है कि ये एक पॉलिटिकल मूव है, एक जियो पॉलिटिकल मूव है। तो इन्होंने अब क्या करा, इन्होंने इतना सब कुछ किया और ये देखो, ये दिखाता है कि व्लादिमीर putin कितने चालाक पॉलिटिशियन है, कितनी उन्होंने चालाकी से सब मैनिपुलेट किया, सब पूरा एक भूमिका बनाई और उसके बाद सीधा अटैक किया। कहाँ? यूनाइटेड नेशंस में। इन्होंने करा क्या यूनाइटेड नेशंस में? इन्होंने जो यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली है, नॉट इन सिक्योरिटी काउंसिल, देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 19 मेंबर्स हैं सिर्फ, ठीक है, और वहाँ पे वीटो भी करा जा सकता है। तो अगर वहाँ पे Russia करता है ऐसा कुछ, तो वहाँ पे देखो यूएस बैठा है, ठीक है, वहाँ यूएस उसको डायरेक्ट वीटो कर देगा। बट यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में जहाँ पर 193 और 6, आई थिंक यस 196 के अराउंड कंट्रीज़ हैं, तो लगभग लगभग पूरा पूरी दुनिया आती है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। अब फ़र्क क्या है दोनों की वोटिंग में? दोनों की वोटिंग में फ़र्क ये है कि यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में 19 मेंबर करेंगे और सबको करना मैंडेटरी है, कंपलसरी है यूएनएससी में। बट unga में ऐसा नहीं है, unga में आपकी मर्जी है, आपको करना है नहीं करना, वोट आप एब्सटेन भी कर सकते हो। अभी तक देखा आ रहा था कि India एब्सटेन कर रहा था, बट नाउ India ने खुलकर सपोर्ट किया है Russia को। जब Russia को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी तब India आगे आया और उसने Russia को सपोर्ट भी किया। अब देखो Vladimir Putin, actually not Vladimir Putin, अगर मैं व्लादिमीर putin कह रहा हूँ तो मेरा मतलब है Russia. Russia ने एक बहुत अच्छा मूव खेला और ऐसा नहीं कि पहली बार करा इन्होंने, इन्होंने पहली बार पहले भी इस चीज़ को कर रखा है। इन्होंने ये क्या करते हैं, जब भी नासिज्म के बारे में इनको कुछ कहना होता है ना, ये इंक्लूड करते हैं किनको, सबसे पहले तो एक रेसिज्म करते हैं। रेसिज्म उसमें क्या होता है, उसमें आ जाता है India, अफ्रीकन कंट्रीज, ये बताते हैं कि कैसे नाजिज्म जो है रेसिज्म के खिलाफ था और आज भी जो, जो नियो nazi आइडियोलॉजी पर देश बने हैं, ठीक है, वो किस तरीके से हमें हार्म कर सकते हैं, किसको, रेसिस्ट कंट्रीज़ को। वो कैसे, India, पाकिस्तान, ठीक है, और जो भी कई सारी कई सारी एशियन कंट्रीज़ हैं, ठीक है, वो और सारा का सारा अफ्रीका, ये सारा का सारा ये सारा का सारा रेसिज्म की चपेट में आ जाता है। और ये नासिज्म इस चीज़ के खिलाफ काम करता भी है, जो रेसिज्म है ना, उस उसको लेकर उसको लेकर वो काफ़ी सख्त हैं नासिज। तो जो पहला पॉइंट वो यूज़ करते हैं ना सीधा सीधा वो यूज़ करते हैं रेसिज्म, ठीक है, जो नाजीज प्रैक्टिस करते हैं। दूसरा वो पॉइंट करते हैं इस्लामोफोबिया, इस्लामोफोबिया एक इसको यूज़ करते हैं। और इसमें व्लादिमीर putin को ना कहते हैं कि डबल साइडेड प्रॉफिट हो जाता है। कैसे? वो उनके जो Russia है ना आज के टाइम पे, उसमें काफ़ी बड़ा चंक इस्लाम का है और इस्लाम की पॉपुलेशन Russia में बढ़ती जा रही है मुस्लिम्स की। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ दर्शाती है कि कैसे आगे चल के Russia एक इस्लामिक कंट्री भी बन सकता है। उसके लिए जो आज के टाइम पे जो इस्लामिक वहाँ के लीडर्स हैं और जो इन्फ्लुएंशियल पीपल्स हैं इस्लाम के, उनको अपने फेवर में करना बहुत इंपॉर्टेंट है और Russia ये करके भी रखता है। इसलिए इस्लामोफोबिया का जब वो उठाता है पॉइंट, तब उसके देश तो उसके उसके जो सिटीजन्स हैं वो तो खुश होते ही हैं डेफिनेटली। इसके अलावा जितनी भी अरब कंट्रीज़ हैं, अरब कंट्रीज़ वो सारी, और इसलिए इसमें अफ्रीकन कंट्रीज़ भी कई सारी आती हैं, वो सारी की सारी सपोर्ट में आ जाती हैं। जो एशियन कंट्रीज़ हैं वो सपोर्ट में आती हैं रेसिज्म की वजह से। और व्लादिमीर putin ने इस बार तो हिरोशिमा नागासाकी को लेकर न्यूक्लियर बॉम्ब का भी नाम लिया है, कहीं ना कहीं उससे जापान जो है वो भी इफेक्ट हो रहा है। तो ये सभी ये सभी कहीं ना कहीं सपोर्ट में आ जाते हैं किसके, Russia के। और देखा गया है कि जब United Nation जनरल असेंबली में इस चीज़ की काउंटिंग हुई, आई मीन वोटिंग हुई, तो उसमें India ने साथ दिया है किसका, Russia का वोटिंग में, और Russia ये जीता भी है। ये जो वोटिंग है इसमें जो रशियन रेजोल्यूशन था, ठीक है, ऑन फाइटिंग नासिज्म, इसमें Russia जीता भी है। India है, पाकिस्तान है, अरब कंट्रीज़ हैं, जापान है और अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, सबने मिलकर सपोर्ट किया है। और देखो United Nation जनरल असेंबली में ना पूरी दुनिया आ जाती है लगभग, ठीक है, 193, 196 यही कोई काउंटिंग है, ठीक है, ये पूरी दुनिया आ जाती है। तो जब भी इसमें कोई वोटिंग होती है ना, तो कहीं ना कहीं ये दर्शाया जाता है कि पूर, कि पूरी दुनिया इसमें सहमत है, लगभग लगभग सभी देश इस पॉइंट पर आते हैं। तो इसका कंक्लूजन ये निकलता है। तो हालांकि ये जो इसमें पॉइंट था वो नासिज्म के खिलाफ था, बट जो व्लादिमीर putin है ना वो जस्टिफाई कर रहे हैं अपने इन्वेजन को, वो जो उनका यूक्रेन में इन्वेजन है ना उसको जस्टिफाई करने की कोशिश है। नाउ जिस टाइम मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा था उस टाइम पर एक और न्यूज़ निकल कर आई है that Russia के जो प्रेसिडेंट है putin, उन्होंने India को दोबारा से शाउट आउट दिया है। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा व्लादिमीर putin ने ना जब डॉक्टर एस जयशंकर विजिट करने वाले थे मॉस्को, तब उन्होंने स्टेटमेंट दिया था।
क्या कहा था? That future is future belongs to India. अगर आपको याद हो मैंने कवर भी किया है ये, ये मैंने कवर भी किया है that future belongs to India, उनका ऐसा कहना था। ये एक स्ट्रेटेजिक मूव था, ये एक स्ट्रेटेजिक मूव था जिसमें उन्होंने India की गुड बुक्स में आने का ट्राई किया था। इन्होंने इस बार भी ऐसे ही किया है। जो उनका सेवन को और एट को, यानी कि जिस टाइम ये लेक्चर अपलोड होगा, जिस दिन ये लेक्चर अपलोड होगा उस दिन doctor S Jaishankar already Moscow माने Russia में जा चुके होंगे, ठीक है। और उन्होंने जो व्लादि-, व्लादिमीर putin है अपनी एक मीट में ऐसा कहा है कि जो सिटीजन्स हैं, इंडियन सिटीजन्स, वो टैलेंटेड हैं, पर्पसफुल हैं, वो जिस भी देश में जाते हैं कुछ ना कुछ बढ़िया अचीव करते हैं, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, वो इनोवेटिव हैं। तो ऐसी बातें उन्होंने कही हैं। तो कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि देखो अभी लगभग स-, स-, बहुत सारे ऐसे देश हैं जो डायरेक्टली तो नहीं, बिल्कुल डायरेक्टली तो नहीं, बट इनडायरेक्टली Russia को सपोर्ट कर रहे हैं। इतना तो यूएस को और यूक्रेन को सपोर्ट नहीं मिल रहा है जितना सपोर्ट, जितना जियोपॉलिटिकल सपोर्ट मिल रहा है Russia को। सारी अरब कंट्रीज़ जो ओपेक से रिलेटेड हैं, जो भी गैस और ऑयल वगैरह से रिलेटेड हैं, वो कंट्रीज़, India जैसी कंट्रीज़ जो अलाइज तो हैं ही, जो अलग India है, बेलारूस है, ठीक है, चाइना है, ठीक है, ये तो हैं ही। इसके अलावा अफ्रीकन कंट्रीज़, अभी रिसेंटली अफ्रीका से स्टेटमेंट आई और ये मैंने कवर भी करी थी कि अफ्रीका के कुछ देशों में, कुछ देशों के जो लीडर्स हैं उन्होंने कहा है कि Russia पे अटैक मतलब अफ्रीका पे अटैक, यहाँ तक स्टेटमेंट आई है Russia को लेकर। तो काफ़ी ज़्यादा Russia को सपोर्ट इसके ऊपर मिल रहा है। तो देखते हैं अब रिसेंटली, अब आ, आने वाले दिनों में क्या होगा। इन्होंने ये unga में प्रपोजल रखा, एक रेजोल्यूशन रखा, वो पास हो गया, वो मेजॉरिटी से जीता। अब देखते हैं नेक्स्ट जो होगा मॉस्को की तरफ से क्या रिएक्शन आएगा। Now before I ending the video I request you all to subscribe my channel. ऐसी नई अपडेट्स के लिए बेल आइटम को क्लिक कर देना। Shubh goel साइनिंग ऑफ।